तो फ्रेंड्स फाइनली रोमन रेंस ने न्यू टाइटल रिवील कर ली है और सोलो सिकोआ ने भी सुटाई लगा ली है जिमी ऊसो की। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं आज की स्मैकडाउन के बारे में क्या कुछ हमें देखने को मिला। तो जो आज की स्मैकडाउन है उसकी शुरुआत हमें देखने को मिलती है ट्रिपल एच से। तो ट्रिपल एच रिंग के अंदर आते हैं, वहाँ पे हमें एक पोडियम भी देखने को मिलता है। जिसके बाद वो इंट्रोड्यूस करते हैं रोमन रेंस को। और जैसे कि आप जानते हैं कि रोमन रेंस की आज थाउजेंड डेज सेलिब्रेशन थी स्मैकडाउन के ऊपर। तो ट्रिपल एच ने एक न्यू टाइटल इंट्रोड्यूस कर ली है। और भाई इसका जो डिज़ाइन है वो बिल्कुल डब्ल्यू डब्ल्यू और यूनिवर्सल चैंपियनशिप के जैसा ही है। बस यहाँ पर थोड़ा सा उसका कलर चेंज कर दिया गया है, गोल्डन कर दिया गया है, जैसे कि हमें स्नूप डॉग के टाइटल में भी देखने को मिलता है, वो भी उनके पास भी गोल्डन टाइटल है। और फैंस भाई इसको कंपेयर कर रहे हैं स्नूप डॉग के उस गोल्डन टाइटल के साथ। तो फिलहाल तो रोमन रेंस के पास तीन टाइटल हो गई है, मगर बहुत जल्द हमें एक ही टाइटल देखने को मिलने वाली है, वो होगी गोल्डन टाइटल जिसको नाम दिया जाएगा undisputed W W universal championship. तो फाइनली फ्रेंड्स डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक new undisputed W W universal championship introduce कर ली है। और रोमन रेंस ने न्यू मर्ज भी पहनी हुई थी, डब्ल्यू डब्ल्यू ने उनके थाउजेंड डेज पे मर्ज भी निकाली है। तो बहुत ही ज़बरदस्त लग रही थी न्यू मर्ज रोमन रेंस की। और फिर हमें दी उसोस इंटरप्ट करते हुए दिखाई देते हैं, वो रिंग के अंदर आते हैं और रोमन रेंस जे उसो से कहते हैं अपने भाई जिमी उसो को सुपर किक मारो, उसको औकात में लाओ। और जिसके बाद जिमी ऊसो कहते हैं भाई किसी को फिक्स करने की ज़रूरत है वो तुम हो। और ये सब सुनकर रोमन रेंस बहुत ही ज़्यादा भड़क जाते हैं। और जिसके बाद जिमी ऊसो सोलो सिकोआ से पूछते हैं कि भाई सोलो सिकोआ अब तुम बताओ तुम किसके साइड हो। सोलो सिकोआ यहाँ पे रोमन रेंस के साइड खड़े होते हैं, मगर बाद में वो चले जाते हैं जिमी जे ऊसो के साइड पे खड़े हो जाते हैं। और रोमन रेंस ये देखकर बहुत ही ज़्यादा भाई इमोशनल हो जाते हैं, रोने लगते हैं। और ये सब देखकर जिमी ऊसो कहते हैं कि भाई तुम भी हमारे भाई हो और तुम चाहते हो कि ये सब ना हो तो तुम बिल्कुल सुधर जाओ भाई। जिसके बाद रोमन रेंस जिमी ऊसो को गले लगाते हैं और बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होते हैं और रोने लगते हैं। जिसके बाद वो उनके कान में कहते हैं नो। और जिसके बाद भाई सोलो सिकोआ यहाँ पर सुताई लगाते हैं जिमी ऊसो की, वो समोअन स्पाइक लगा लेते हैं जिमी ऊसो को। और जिसके बाद सोलो सिकोआ रोमन रेंस और पॉल हीमैन रिंग के अंदर से चले जाते हैं अपनी तीनों चैंपियनशिप लेकर। इसके बाद हमें देखने को मिलते हैं रिंग के अंदर जे ऊसो, वो गोद में लिए होते हैं अपने भाई जिमी ऊसो को। और पॉल हीमैन रोमन रेंस से कहते हैं भाई जे ऊसो आ क्या। तो फ्रेंड्स अब देखना है जे ऊसो की क्या स्टोरी लाइन हमें देखने को मिलने वाली है। और फ्रेंड्स आपको कैसी लगी new golden undisputed W W universal championship comment करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो कर दो लाइक और चैनल को कर दो सब्सक्राइब, ताकि आपको इसी न्यूज़ अपडेट और वीडियोस मिलती रहें। Thank you for watching wrestling stars news.